माइ डियर फ्रेंड्स वेलकम आ टोपी जो अने तमने त्याँ पीछा पन जोवा मलशे तो टोपी अने पीछू कहीं आदावे छे कोई इंगलिश इडियम आच्छा तो चालो हुझे तमने कहीं दव के आजे आपने फेधा इने क्याप ये विश्य चर्चा करिये सामन्य अर्थेनो सिध्धी प्राप्त करवी एवो थाई छे जैरे सफलता हासल कोई करे व्यक्ती त्यार आपने अंग्रेजी माँ फेधा इने क्याप एम कहीं चीए ये तो बहुँ सर्व सामन्य बाबाच्छे स्पष्ट वाच्छे के जे खुब महनत करे एने जहमेशा सफलता मलती वोई छे अने सफलता जे नेमले एना थी तो हमेशा गोर वधे जेते व्यक्तिनू एनो सामाजीक मोभो पन वधे व्यक्तिनू उस्तरे उच्चू जाई अने आह जेमने महनत करी छे परसे वाथी जेलोको नाया छे अने खुब परिश्रम थी कशुक प्राप्त थायू छे एटले तो आनंद जे थवानो छे हा तो आब धानी वच्चे सफलता सिद्धी तो फेधर एमा क्या थिया इवू अने एमा केपनू शुकान छे आ बे निवच्चे काई सम्बंध खर जो ये जू वो आ चित्र आया केटला कसाई नियको देखाई छे एमने चोपी मा आपने फ्वेधर छोगा कलगी पीछा एवू देखाई छे तो पहला अर्थप्रमाने आपने वात करिये तो आ एक इंगलीश फ्रेज चे इंगलीश लोको ये आपेलो छे इंगलीश मा वार कल्चर ए आपने जोवा मिल्यू छे हमेशा अंगरीजी लोको पूर्वे थी कोईक ने कोईक साथे हमेशा लड़ता रहिया छे एमना पड़ोशिवो होए के दूर दूर ना देशो होए वार कल्चर मा थी आवेलो आ शब्द छे तो साईनिकों हमेशा दुश्मनने मारता अने जे दुश्मनने मारी नेक्यो होए एना माटे थाईने जेते साईनिक ने एक छोगू एनी टोपी मा लगावा मा आवतू अने एम समझातु के जेते साईनिके केटला बदा दुश्मनने मायरो छे अने आवू छोगू मलवू एतो बहादूरेनों प्रतीक युद्धमा गणाए एटले जेतला वधू पीछा एम वधू बहादूर साईनिक गणाए अने आगल एना भविश माटे पान एक खुब का आजे पन NCC केडेट्स अने साईनिकोने आपने एमनी केप मा आवा कलगी आवू एक छोगू एजोवा मले छे एटले आम फेधरीने केप एक सफलतानू प्रतीक बंदीने आईवू एक बिजोपन अर्थ छे अने बिजा अर्थ प्रमाने इंगलेंड माद केटला प्लोको प पक्षी एन नकी करता है दूर दूर नू और अने ए पक्षी पासे जईने एनो शिकार करवानों रहतों अने आतोबु घुरू का मतू एटले जे व्यक्ति पक्षी पासे सव्थी पहले पहुँची जाये एनो शिकार करे अने इस्वोँ भाईक पने एना पीछा ए लएले अने पोतानी तोपी मा ए लगावी देतो। एटले जहेम सैनिकने माटे एक छोगू होतु। एम शिकार माटे पण सैनिकनी जहमाज जेते व्यक्ति माटे पोतानी कैप मा आवू पिछू लगावा मा आवूतु। एना थी केवोव एकदम सुक्ष्मरीते काम करनारो। एनी नजर एनु काम ए साबित थतु। अने एनी शिकार नी कला एमाथी व्यक्त थती। एटले एनी कैप मा आव बदू इंगित करवा मा आवूतु। जहेम सैनिकने माटे मोब होतु। एम आ शिकार करवो एपणे ना मानमो भानू प्रतिक बनी रहतु। एटले आम फेधरीने कैप आपनी सामे आयवू। परन्तु आव बदी वर्षो जुनी वात थती। आजे तो इंगिलेन मापन घणोबधो प्रतिबंध है वोच्छ शिकार उपर। अने हवे आव बदी बाबत नो अर्थ एजुदो थयो छे। हवे पोजीचीव मीनिंग आपनी पासे मिले ओछे। एटले के हवे कोई पन व्यक्ति, कोई पन शित्रम्मा कशी पन सफलता प्राप्त करे। कई गवरों लई आवे तो आपने एम कई शकाए के फेधर इने क्या। हाँ, ए अवे व्यक्ति गत लाभनू केंद्र बन्यू छे। अने ए जेते व्यक्ति माटे लागू पड़ी शके छे। अने भविश्यमा एना प्रमोशन माटे पन एने खुब काम मा आवे। तो चालो, आपनी पासे अपन घणों समय छे। आपने पन आपना जीवन मा कोई कला शिखी ने एक छोगू उमेरिये अने एम आपने पन आपनू स्तर उचु लई जाईये अने एटला माटेज आपने कई एक फेधर इने कैप। इच्छू के तमरा जीवन नी अंदर तमे पन कशिक न कशिक कला शिखी ने कोई छोगू उमेर्षो तेवी आशा राकू छू। थेंक्यू एरी माचू। झाल